गाइज अगर आपको कोई भी बंदा whatsapp पे मैसेज करता है और मैसेज करने के बाद डिलीट कर देता है तो आप उस मैसेज को कैसे पढ़ सकते हैं कि उसने क्या भेजा था। तो आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक नया ट्रिक जिसपे आप ये देखेंगे कि अगर कोई बंदा आपको whatsapp करता है, सडनली डिलीट कर देता है, अगर आप वो मैसेज को नहीं पढ़ पाते तो भी आप उस मैसेज को देख सकते हो कि उस बंदे ने क्या लिख के डिलीट किया। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। वीडियो में कुछ नया सीखने वाले हैं तो साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए लेके चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे। मेरे पास एक मोबाइल है और ये जो नीचे रखा वो सैमसंग का मोबाइल है। तो इससे हम कुछ मैसेज करते हैं whatsapp पे। जैसे मान लीजिए हम करते हैं हेलो, ठीक है, हेलो भेज दिया। उसके बाद हम क्या करते हैं, इसको डिलीट कर देते हैं, ठीक है। चलिए डिलीट फॉर एवरी वन, ठीक है, डिलीट फॉर एवरी वन कर दिया। अभी कोई बंदा मैसेज करे और वो सडनली फिर डिलीट कर दे तो आपको कैसे पता चलेगा, क्योंकि अभी हम इस अगर हम इस मोबाइल का whatsapp ओपन करते हैं तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा रहेगा, दिस मैसेज वाज डिलीटेड, जैसा कि देख पा रहे हैं। तो अभी हमको जानना है कि ये आखिर मैसेज क्या था जो डिलीट किया गया। तो इसको जानने के लिए क्या करना पड़ेगा, सिंपल तरीका से मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि आपको क्या करना है। सबसे पहले सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में चले गए, सेटिंग में जाने के बाद नीचे जाना है। नीचे देखिए यहाँ पे एक नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिल जाता है, और अगर नहीं मिलता तो यहाँ पर सर्च बार का ऑप्शन है, उस पर करके सर्च कर लीजिएगा नोटिफिकेशन। नोटिफिकेशन पे क्लिक करिएगा। उसके बाद यहाँ पर जो है एडवांस सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है, जैसा कि देख पा रहे हैं। एडवांस सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन मिल जाता है नोटिफिकेशन हिस्ट्री। उस जैसे ही नोटिफिकेशन हिस्ट्री पे क्लिक कीजिएगा, देखिए यहाँ पे आ जाएगा कि हेलो, आप टाइमिंग भी देख रहे हैं। तो जैसा कि मैंने हेलो लिख के यहाँ पर दूसरे वाला मोबाइल से हेलो लिख के डिलीट किया था, तो यहाँ पे देखिए वो चीज़ यहाँ पे शो हो जाएगा, जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे। तो इस तरह से आप कोई भी मैसेज कोई भी डिलीट करेगा ना, तो यहाँ पे जो है पॉपअप होगा थोड़ी देर के लिए। उसके बाद जो है अगर आप इस मोबाइल से भी डिलीट करते हैं तो यहाँ पर के लिए आ, हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। मगर कुछ देर के लिए यहाँ पर पॉपअप होते रहेगा कि कोई बंदा मैसेज किया और डिलीट किया, तो इसको नोटिफिकेशन हिस्ट्री को ऑन करना होगा पहले। तो यहाँ पे जो है शो होगा आपका कि जो बंदा मैसेज डिलीट किया वो क्या मैसेज किया हुआ था। तो देखिए जैसा कि यहाँ पर देख पा रहे हैं, तो यही सेटिंग है सैमसंग का। अगर मोबाइल आपके पास है तो आप ऐसा करके डिलीट किए हुए whatsapp मैसेज को आप आसानी से देख पाएंगे।